नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MCQ IQ में। मैं आपको 1000 वन लाइनर क्वेश्चन करा रहा हूँ। ये मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है जो रेलवे के एग्जाम में आ चुके हैं और ये फिफ्टींथ पार्ट है। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है रेड फोर्ट बिल्ड बाय। देखिए जो रेड फोर्ट है वो शाहजहां ने बनवाया है और ये दिल्ली में है। आगरा में कौन कौन से मोनूमेंट्स बनवाए या बिल्डिंग बनवाई है, तो जो मोती मस्जिद है आगरा वाली वो शाहजहां ने बनवाई है। ताजमहल आगरा में है, ये भी शाहजहां ने बनवाया है। खास महल, खास महल है आगरा में, ये भी शाहजहां ने बनवाया है आगरा में। एक और काफी इंपॉर्टेंट चीज बनवाई है शाहजहां ने, मुसम्मन बुर्ज बनवाई है शाहजहां ने। ये मुसम्मन बुर्ज ताजमहल से दिखती है। ये वही प्लेस है जिसमें लास्ट के आठ साल अपनी जिंदगी के शाहजहां ने स्पेंड करे थे मुसम्मन बुर्ज में। तो याद रखो लास्ट के जो आठ साल थे शाहजहां के इसमें रहे थे और ये भी आगरा में है। तो आगरा में मोती मस्जिद, ताजमहल, खास महल, मुसम्मन बुर्ज, ये सब आगरा में बनवाया था शाहजहां ने। शाहजहां ने एक काफी इंपॉर्टेंट चीज बनवाई थी जिसको हम पीकॉक थ्रोन बोलते हैं। तो पीकॉक थ्रोन जिसको नादिर शाह ले गया था 1539 में, 1539 में नादिर शाह ले गया था पीकॉक थ्रोन को। पीकॉक थ्रोन बनवाया था शाहजहां ने। इसको हम पीकॉक थ्रोन को एक और नाम से जानते हैं, इसको बोलते हैं तख्ते तोश, तख्ते तोश बोलते हैं। तो जो पीकॉक थ्रोन है ना उसको बनाया किसने था? शाहजहां ने तो बनवाया था, मगर एक्चुअली डिजाइन किसने किया था पीकॉक थ्रोन को? तो इनका नाम याद रखिए, इनका नाम है बेबरदल खान। इन्होंने बनाया था पीकॉक थ्रोन और ये शाहजहां के कहने पे बना था। सोरोलॉजी इज स्टडी ऑफ, देखिए जो लिजार्ड होता है ना उसकी स्टडी को बोलते हैं सोरोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the largest cell in human body. अगर मैं ह्यूमन बॉडी की बात करता हूँ तो ह्यूमन बॉडी में लार्जेस्ट सेल कौन सा है? तो वो है ओवम। ओवम जो होता है ना वो फीमेल गैमेट्स है, फीमेल में मिलता है हमें ओवम और ये लार्जेस्ट सेल है ह्यूमन बॉडी का। देखिए अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है, अगर आपको ऑप्शन में ओवम नहीं दिखेगा, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आया कि लार्जेस्ट सेल कौन सा है ह्यूमन बॉडी का और ऑप्शन में अगर आपको ओवम नहीं दिखेगा तो ऑप्शन में न्यूरॉन दिखेगा, तो आप टिक लाएंगे न्यूरॉन। देखिए ऑप्शन चार ऑप्शन आते हैं, या तो ओवम आएगा ऑप्शन में या तो न्यूरॉन आएगा। अगर दोनों आएगा तो आप ओवम लगाएंगे लार्जेस्ट सेल ह्यूमन बॉडी का। अगर ओवम ऑप्शन में नहीं होगा तो न्यूरॉन पक्का होगा, तो आप न्यूरॉन लगाएंगे। ये क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में, इसलिए आपको बता दिया मैंने। देखिए क्वेश्चन आता है कि लार्जेस्ट ब्लड सेल कौन सा है ह्यूमन बॉडी का, तो ब्लड सेल का पूछेगा, आप क्या लगाएंगे? मोनोसाइट्स। जो मोनोसाइट्स है ना वो लार्जेस्ट ब्लड सेल है। अगर स्मॉलेस्ट सेल की पूछेगा तो स्मॉलेस्ट सेल कौन सा है, तो स्मॉलेस्ट सेल है माइकोप्लाज्मा। याद रखिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ह्यूमन बॉडी का स्मॉलेस्ट सेल है माइकोप्लाज्मा। ए माइकोप्लाज्मा ह्यूमन बॉडी का स्मॉलेस्ट सेल है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कुंदनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट। देखिए जो कुंदनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट है ना ये इंडिया का लार्जेस्ट न्यूक्लियर पावर प्लांट है, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यह तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है डीवीडी स्टैंड फॉर, डीवीडी का फुल फॉर्म है डिजिटल वीडियो या वर्सेटाइल डिस्क भी आता है ऑप्शन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है who will declare finance emergency. देखिए फाइनेंशियल इमरजेंसी आर्टिकल आता है एग्जाम में 360 आर्टिकल में आती है फाइनेंशियल इमरजेंसी, वो चाहे कोई भी इमरजेंसी हो उसको डिक्लेयर करते हैं हमेशा प्रेसिडेंट। ये बहुत बार बता चुका हूँ आपको मैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है iron man of India. Iron man of India हम बोलते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल को। देखिए अगर पूछेगा फर्स्ट डिप्यूटी प्राइम मिनिस्टर कौन है इंडिया के, तो first deputy prime minister India के सरदार वल्लभ भाई पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है study of map is called. Map की स्टडी को बोलते हैं कार्टोग्राफी। नेक्स्ट क्वेश्चन है वॉलीबॉल टीम जो होती है उसमें कितने प्लेयर खेलते हैं, तो देखिए इसकी ट्रिक बताता हूँ आप। वॉलीबॉल की स्पेलिंग में सिक्स अल्फ़ाबेट होते हैं, तो सिक्स प्लेयर खेलते हैं वॉलीबॉल में। क्रिकेट की बात करता हूँ या फुटबॉल की बात करता हूँ, इन दोनों गेम में ग्यारह खिलाड़ी खेलते हैं। पोलो की बात करता हूँ तो पोलो में चार खिलाड़ी खेलते हैं। इसकी ट्रिक देखिए आप, पोलो में अल्फ़ाबेट चार हैं तो चार खिलाड़ी खेलते हैं पोलो में। कबड्डी की बात करता हूँ तो कबड्डी में कितने प्लेयर खेलते हैं, कबड्डी में अल्फ़ाबेट कितने हैं, सेवन अल्फ़ाबेट आते हैं कबड्डी के वर्ड में, तो सात प्लेयर होते हैं कबड्डी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है इंदिरा गांधी तुलिप गार्डन कहाँ पर है, तो इंदिरा गांधी तुलिप गार्डन जम्मू कश्मीर में, और तुलिप जो होते हैं ना फ्लावर, वो सिर्फ आपको जम्मू कश्मीर में मिलेंगे, और काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वाला। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हिंदी डे के ऊपर क्वेश्चन आया है। अगर मैं पूछूं वर्ल्ड हिंदी डे कब बनाते हैं हम, वर्ल्ड हिंदी डे बनाते हैं हम टेन जनवरी को। एक और क्वेश्चन आता है इंडिया में जो हिंदी दिवस होता है या हिंदी डे होता है इंडिया में, वो कब बनाते हैं, तो फोर्टीन सितंबर में। फोर्टीन सितंबर को इंडिया में हिंदी दिवस मनाते हैं हम। तो दोनों क्वेश्चन याद रखिए। अगर वर्ल्ड का पूछेगा कि वर्ल्ड हिंदी डे कब होता है तो टेन जनवरी को होता है, और इंडिया में हिंदी डे कब बनाते हैं हम या हिंदी दिवस कब मनाते हैं, तो फोर्टीन सितंबर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यूनिट ऑफ प्रेशर, प्रेशर की यूनिट है पास्कल। नेक्स्ट क्वेश्चन है फर्स्ट कंप्यूटर प्रोग्रामर कौन सा था, तो एडा लवलेस इसका नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टडी ऑफ स्पाइडर, स्पाइडर की स्टडी को हम क्या बोलते हैं, तो इसको बोलते हैं अरकनोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2016 में ओलंपिक कहाँ हुए थे, रियो डी जनेरो ब्राजील में हुए थे 2016 के ओलंपिक। 2020 के ओलंपिक हुए थे टोक्यो में। 2024 के जो ओलंपिक होने हैं वो पेरिस में होने हैं। 2028 के ओलंपिक लॉस एंजलिस में होंगे। 2030 के जो ओलंपिक होंगे वो ब्रिस्बेन में होंगे। तो याद रखिए ये ओलंपिक जो अपकमिंग ओलंपिक हैं वो कब होंगे और कहाँ पर होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कैपिटल ऑफ अरुणाचल प्रदेश, वो है ईटानगर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कान्हा नेशनल पार्क। देखिए कान्हा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में पड़ता है और ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Indira Gandhi botanical garden located in, तो इंदिरा गांधी बॉटनिकल गार्डन है रायबरेली यूपी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है who is the captain of women hockey team. देखिए वुमेन हॉकी टीम के प्रेजेंट में कैप्टन कौन है, तो इनका नाम है सलीमा टेट। याद रखिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Salima Tete women hockey team की कैप्टन है प्रेजेंट में। अगर मैं आपसे पूछूं जो मेन हॉकी टीम है इंडिया की, मेन हॉकी टीम के कैप्टन कौन है प्रेजेंट में, इनका नाम है हरमनप्रीत सिंह, प्रेजेंट में मेन इंडियन हॉकी टीम के कैप्टन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है amalgam is a mixture of metal with which substance. देखिए अमलगम मिक्सचर होता है मर्क्यूरी का, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not a inert gas, N E H E, nylon, हीलियम, जाइलोन या हाइड्रोजन में से जो इनर्ट गैस है वो कौन सी नहीं है? तो हाइड्रोजन जो है वो इनर्ट गैस नहीं है, बाकी सब गैस इनर्ट गैस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एड्स डे हम कब बनाते हैं? तो फर्स्ट दिसंबर को हम एड्स डे बनाते हैं। एड्स का फुल फॉर्म है acquired immuno deficiency syndrome. AIDS किसकी वजह से फैलता है? तो एचआईवी वायरस की वजह से एड्स फैलता है। ये मैं क्वेश्चन बता चुका हूँ आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है करंट अफेयर का क्वेश्चन है, पुराना क्वेश्चन है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो भी है मैं आपको करंट अफेयर वाले वीडियो में बताऊंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फर्स्ट ट्रांसिस्टर इन्वेंटेड इन, तो जो फर्स्ट ट्रांसिस्टर था ना वो इन्वेंट हुआ था 1947 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है लाफिंग गैस। देखिए लाफिंग गैस बोलते हैं नाइट्रस ऑक्साइड को, एन टू ओ बोलते हैं लाफिंग गैस को, नाइट्रस ऑक्साइड को। नेक्स्ट क्वेश्चन है normal blood pressure of human body. Human body का नॉर्मल ब्लड प्रेशर होना चाहिए 80 बाय 120। अगर 80 से कम होगा तो ब्लड प्रेशर लो हो जाएगा आपका, और 120 से ऊपर होगा तो ब्लड प्रेशर हाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Mansarovar lake is situated at, तो मानसरोवर लेक जो है ना वो तिब्बत में, तिब्बत में कब्जा कर लिया था चाइना ने, या चाइना बोल दिया या तिब्बत बोल दीजिए, बात एक ही है। तो मानसरोवर लेक तिब्बत में। देखिए जो मानसरोवर लेक है ना तिब्बत में, वहाँ से बहुत सारी रिवर का ओरिजिन होता है। कौन कौन सी रिवर हो गई? ब्रह्मपुत्र जो रिवर है वो उसका ओरिजिन होता है मानसरोवर लेक से। इंडस रिवर हो गया, सतलुज रिवर हो गई, ये सब रिवर निकलती हैं मानसरोवर लेक से। नेक्स्ट क्वेश्चन है rural development institute is situated, तो जो रूरल डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट है ना वो हैदराबाद में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक स्टेटमेंट दिया हुआ है, every citizen of our country is corrupted. ये स्टेटमेंट किसने दिया था और ये स्टेटमेंट किसने बोला था? तो ये स्टेटमेंट लॉर्ड कॉर्नवालिस ने बोला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है popular dance in Tamil Nadu. Tamil Nadu का पॉपुलर डांस कौन सा है? तो भारतनाट्यम तमिलनाडु का एक पॉपुलर डांस है। देखिए जो भारतनाट्यम है ना ये हमारा क्लासिकल डांस है। अगर पूछूं मैं इंडिया में कितने क्लासिकल डांस है तो आठ क्लासिकल डांस है इंडिया में। भारतनाट्यम पहला क्लासिकल डांस हो गया, ये तमिलनाडु में। दूसरा जो क्लासिकल डांस है वो है कथकली। कथकली कौन से स्टेट का डांस है? ये केरल का डांस है। तीसरा डांस की बात करते हैं तो तीसरा जो क्लासिकल डांस है कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का क्लासिकल डांस है। चौथा क्लासिकल डांस है ओडिसी डांस। ओडिसी डांस उड़ीसा का है। पांचवा जो क्लासिकल डांस है हमारा मोहिनी अट्टम। मोहिनी अट्टम कौन सी स्टेट का डांस है? तो ये भी केरल का डांस है मोहिनी अट्टम, ये भी हमारा क्लासिकल डांस है। फिर बात करते हैं कथक की। कथक की बात करते हैं, कथक उत्तर प्रदेश का डांस है। सेवन डांस है हमारा सथारिया। सथारिया जो क्लासिकल डांस है ये आसाम में होता है। और लास्ट डांस है हमारा आठवां डांस, वो है मणिपुरी डांस। मणिपुरी डांस मणिपुर का डांस है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लासिकल डांस है हमारे, ये आठों क्लासिकल डांस बताएं आपको। तो देखिए आप कथकली और कथक में बिल्कुल कंफ्यूज मत होना। कथकली जो डांस है वो केरल का है और जो कथक डांस है वो यूपी का है। मोहिनीअट्टम डांस केरल का है, ओडिसी डांस उड़ीसा का है, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का डांस है, सत्रिया डांस आसाम में होता है, मणिपुरी डांस मणिपुर में होता है और जो भारत भारतनाट्यम है वो तमिलनाडु का क्लासिकल डांस है। तो आठ क्लासिकल डांस है इंडिया में और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 1000 मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन का ये पंद्रहवां पार्ट था। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें MCQ IQ को। Thanks for watching MCQ IQ.